सॉरी बच्चों, थोड़ा सा आज हम लेट हो गए, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। सभी बच्चे वीडियो को एक बार लाइक कर देंगे। Shraddha ji good evening, Ranjana, Shashikala, Priyanka, Preeti, Vijay, Lakshmi, Savita, Ganesh, Umita, Seema, Manorama, Farha, Pinky, Rampal, Renu, Ganesh, Jitendra ji बच्चों मैं आ चुका है। I am sorry बच्चों, थोड़ा सा आज लेट हो गया, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। <clears throat> सभी बच्चे लाइव आ जाएँगे और वीडियो को एक बार लाइक कर देंगे, ठीक है बच्चों। आज बच्चों आज एमसीक्यूज के हंड्रेड प्रश्नों को आज हम सिर्फ सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। आज थ्योरी की क्लास इसकी वजह से नहीं रखेंगे क्योंकि एमसीक्यूज के सौ प्रश्न हम आज हल करने वाले हैं, ठीक है, जो बहुत ही बेहतरीन है बच्चों, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। आप लेवल कहते थे ना, वो लेवल आपको यहाँ पे बच्चों दिख जाएगा, ठीक है। और अभी तो एग्ज़ाम भी आपका पोस्टपोन्ड हो गया है, तो आपके पास तैयारी के लिए पूरा टाइम है बच्चों, तो सही से आप लोग तैयारी करें, किसी भी हाल में इस बार निकलना चाहिए। जी संजू जी, अ, सोनम गुड इवनिंग, सभी बच्चों को गुड इवनिंग। और बच्चों आप सबकी पढ़ाई कैसी चल रही है तुरंत एक बार कमेंट कर देंगे, ठीक है बच्चों। बिना देर के चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। ओके लवली जी, ध्यान दीजिए। उपकेंद्र सब सेंटर मुख्यतः किस प्रकार की स्वास्थ्य सेवाएँ के क्रियान्वयन से संबंधित है? उपकेंद्र सब सेंटर मुख्यतः किस प्रकार की स्वास्थ्य सेवाओं के क्रियान्वयन से संबंधित है? कोई नहीं सोना भाई, अच्छा करना है बच्चों आप सबको। जी नहीं निशा, बिल्कुल पेपर होगा, कोई बवाल नहीं होगा। पेपर तो होना ही है, हंड्रेड परसेंट होना है बच्चों। सरकार चाहे कोई भी आए, आपका एग्जाम होना ही होना है बच्चों। जी बिल्कुल शिव मोहिनी जी, थ्योरी के साथ ही होगा। आज थ्योरी नहीं है, आज सिर्फ हमने हंड्रेड एमसीक्यूज के ही प्रश्न रखे हैं, लेकिन कल से थ्योरी होगा बच्चों। एक्चुअली ये पीडीएफ कल वाला है बच्चों, ये पीडीएफ कल का था, तो कल हमारी क्लास हुई नहीं एमसीक्यूज की, तो इस वजह से इस पीडीएफ को हम आज करवा रहे हैं बच्चों, ठीक है। कोई नहीं बच्चों, अभी तो आपको पढ़ाई करना है। जी सुगंधा, नेहा जी, ओके नेहा, सभी बच्चों को गुड इवनिंग, ठीक है। पहले प्रश्न का आंसर कर देंगे और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों वन का option A, option A is right. Preventive बच्चों, प्रिवेंटिव यानी रोकथामात्मक, रोकथामात्मक प्रकार की स्वास्थ्य सेवाओं के क्रियान्वयन से संबंधित है बच्चों, ठीक है। जी बिल्कुल रचना, बिल्कुल थ्योरी के सारे क्लासेस होंगे। अभी तो शुरू हुआ है दोबारा से थ्योरी की क्लास, तीन चार दिन पहले ही सब हो जाएगा बच्चों, बिल्कुल शुरू से सब कुछ करवाया जाएगा। अगला प्रश्न देख लेंगे बच्चों।
निम्न में से गर्भ निरोधन का अस्थायी साधन है। निम्न में से गर्भ निरोधन का अस्थायी कंट्रासेप्शन का अस्थायी साधन है बच्चों। Thank you so much बच्चों आप सभी को। ओके सुगंधा, ओके ठीक है, मैं भेज दूंगा। ठीक है बच्चों, एक दो दिन में हम लाइव आके एक बार सिलेबस भी आप सबको समझा देंगे। कोई बात नहीं अमृता जी, लेट हो गई आप। और दीपा वीडियो तो चल रही है बच्चों, एक बार बता दें वॉइस और वीडियो क्वालिटी ठीक है। आज हम लोग बच्चों एमसीक्यूज के हंड्रेड प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे आज। राइट आंसर हो जाएगा टू का ऑप्शन सी, कॉपर टी बच्चों। गर्भ निरोधन निरोधन का अस्थायी साधन है कॉपर टी बच्चों। अगला प्रश्न निकलेंगे, सी एम एच ओ का पूरा नाम क्या है बच्चों? ओके लवली, ओके बच्चों, थैंक यू. आंसर करेंगे बच्चों, सी एम एच ओ का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा बच्चों? आंसर करेंगे बच्चों, और इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्री का ऑप्शन ए बच्चों, option A is the right. मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी, chief medical and health officer, chief medical and health officer इसका फुल फॉर्म हो जाएगा बच्चों। अगला प्रश्न निकलेंगे, यूनिसेफ का पूरा नाम क्या है? वेरी इजी प्रश्न है बच्चों। यूनिसेफ का पूरा नाम क्या है? United Nations International Child Emergency Fund, अंतर्राष्ट्रीय विकास के लिए संयुक्त राज्य एजेंसी, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या गतिविधि कोष या उपयुक्त सभी बच्चों। सभी बच्चे आंसर कर देंगे। यूनिसेफ का पूरा नाम क्या है बच्चों? और वेरी इजी प्रश्न है बच्चों, और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों फोर का option A, option A is the right, United Nations International Child Emergency Fund बच्चों। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेंगे, यूसेड का पूरा नाम क्या है बच्चों? यूसेड का पूरा नाम क्या है? आंसर करें बच्चों। सभी बच्चे आंसर कर देंगे। यूसेड का पूरा नाम क्या है बच्चों? दीक्षा अपेंडेक्टोमी। दीक्षा एक्चुअली ये एक प्रकार का ऑपरेशन होता है जिसके जरिए अपेंडिक्स को बाहर निकाला जाता है। ठीक है, ये पर, एक प्रकार का ऑपरेशन है और इसी के तहत शरीर में अपेंडिक्स को निकाला जाता है शरीर से। ठीक है बच्चों, ये ट्यूब के समान होता है बच्चों, पतला ट्यूब के समान होता है जो मुँह की तरफ से या दूसरी तरफ से इसको डाला जाता है और इसी के तरह अपेंडिक्स को बाहर निकाला जाता है बच्चों, अपेंडेक्टोमी। ठीक है बच्चों, आंसर करेंगे अगले प्रश्न का। यूसेट का पूरा नाम हो जाएगा बच्चों फाइव का option B, option B is the right. अंतर्राष्ट्रीय विकास के लिए संयुक्त राज्य एजेंसी, फुल फॉर्म बच्चों एक बार लिख दें अगर आपको पता हो तो। फुल फॉर्म अगर आपको पता हो बच्चों तो एक बार लिख देंगे, नहीं पता हो तो हम बता देंगे। ठीक है, तो इसका हो जाता है बच्चों United State Agency for International Development, United State Agency for International Development. अगला प्रश्न देख लेंगे बच्चों, एक गर्भवती महिला को निम्न में से कौन सा टीका आवश्यक रूप से लगाया जाता है? आंसर करें बच्चों, आंसर करें बच्चों। जी उमेश, मैंने फुल फॉर्म बता दिया बच्चों, सबका बता दिया फुल फॉर्म, कोई भी नहीं छोड़ा। आंसर करें बच्चों, एक गर्भवती महिला को निम्न में से कौन सा टीका आवश्यक रूप से लगाया जाता है? आंसर करें बच्चों तुरंत। बच्चों वीडियो, वीडियो क्लियर है, एक बार कमेंट कर देंगे। राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का option B, option B is the right. Tetanus toxoid, TT के टीके लगाए जाते हैं बच्चों आवश्यक रूप से। जी लवली, इसलिए मैंने बता दिया, इंग्लिश भी बता दिया मैंने। निम्न में से एएनएम द्वारा किया जाने वाला कार्य है। जी सोनी, अप्रैल तक बच्चों मान के चलो 15 मार्च से 15 अप्रैल के बीच में एग्जाम आपका हो सकता है। ओके चंदा जी, जी नीलम बिल्कुल। और इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवन का ऑप्शन डी बच्चों, option D is the right. उपरोक्त सभी बच्चों एवं गर्भवती माताओं का टीकाकरण करना, गृह मुलाकात यानी होम विजिट करना, कंडोम एवं माला एन का वितरण करना बच्चों। निम्न में से कौन सा टीका जन्म के समय लगाया जाता है? निम्न में से कौन सा टीका जन्म के समय लगाया जाता है? बीसीजी का टीका, पेंटावैलेंट का टीका, खसरे का टीका या डीपीटी का टीका बच्चों। सभी बच्चे आंसर कर देंगे। जी नहीं सविता, सिलेबस नहीं चेंज हुआ है। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों एट का option A, option A is the right बच्चों। ठीक है, बीसीजी का टीका जन्म के समय बीसीजी का टीका लगाया जाता है। बीसीजी का फुल फॉर्म लिख देंगे कमेंट बॉक्स में बच्चों। ठीक है, मातृ मृत्यु दर से आप क्या समझती हैं? जी बिल्कुल लवली, उसी टाइम अभी तो मतलब कंफर्म तो नहीं है, कमीशन ने नहीं बोला है।
जी बिल्कुल, जितने भी UPSSSC के अभी एग्जाम थे, अभी जेई का एग्जाम था वो भी कैंसिल हो गया है। नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बच्चों, option C is the right. ठीक है, मातृ मृत्यु दर से आप क्या समझती हैं? तो एक वर्ष में एक हजार जीवित पैदा हुए बच्चों पर उसी वर्ष गर्भावस्था, प्रसव अथवा सूतिकावस्था के दौरान गर्भावस्था या प्रसव से संबंधित समस्याओं के कारण महिलाओं में होने वाली कुल मृत्यु संख्या। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देख लेंगे। देश में तीव्र गति से हो रही जनसंख्या वृद्धि के प्रभाव में शामिल है। ऐसा करेंगे बच्चों। और बच्चों आ, मेरे पापा एडमिट हैं अभी, मेरे पापा भी आज ही शाम को मतलब लगभग तीन बजे के आसपास मेरे पापा एडमिट हुए हैं। एक्चुअली पापा को सांस लेने में दिक्कत हो रही है और दो तीन चीज़ें एस जी पी टी भी बढ़ा हुआ है और कफ बलगम पूरा मतलब सीने में है। अभी एक्सरे हुआ है तो उसका रिपोर्ट आया है बच्चों, तो पूरा उनके मतलब कफ बना हुआ है पूरे सीने में। तो अभी शाम को एडमिट हुए हैं, लगभग तीन वन बजे एडमिट हुए हैं। अभी मेरी डॉक्टर से बात हुई है आधे घंटे पहले, तो अभी कल तक के लिए वो लोग एडमिट किए हैं। और उनको मेडिसिन के तौर पे बच्चों एक मिनट बता रहे हैं क्या क्या है। मेडिसिन में उनको पेंटाप लग रहा है, फाइटोबैक लग रहा है, जेंटासिन लग रहा है, एन थ्री लग रहा है और प्रीमा कार्ट है ना बच्चों, प्रीमा कार्ट लग रहा है। ये सारे उनके ट्रीटमेंट के रूप में दिया जा रहा है। अभी तो मम्मी उम्मी तो पूरे <laughs> सब लोग रो रहे थे बच्चों। बिल्कुल मेरा भी मन तो बिल्कुल नहीं था, लेकिन मैं सोचा कोई नहीं, अगर मैं यहाँ पे हूँ तो क्लास ले सकता हूँ, क्योंकि आज सुबह से तो घर ही बात हो रही है कंटिन्यू, आज कम से कम सात आठ घंटे तो घर ही बात हुई है। जी मीना जी कोविड से मतलब जांच हुई है उनके, जांच में बताएं बच्चों तो उनके बता रहे हैं जांच में तो कई सारे हैं बच्चों, उनके जांच हुए हैं बी एस आर के, बिलीरुबिन के, एस जी पी टी के, सी आर पी के, के एफ टी के, सी बी सी के, यूरिन रूटीन के, एक्सरे चेस्ट पी ए वी के और ई सी जी के। ये सारे उनके <laughs> चेक हुए हैं, जांच हुए हैं, सबका रिपोर्ट आ गया। कुछ रिपोर्ट थोड़ी किडनी में भी, के एफ टी में भी थोड़ी प्रॉब्लम है, लीवर में भी प्रॉब्लम है, तो ये थोड़ा है बच्चों। जी बिल्कुल सीता गुप्ता जी, इसीलिए मैंने आप सबको बता दिया एकदम, मतलब मैं भी परेशान था चूँकि मैं थोड़ा सा फिर भी स्टेबल हूँ, घर वाले में तो घर में भी जैसे मम्मी भाभी लोग तो एकदम मतलब रोने वोने लगी, लगा कि मतलब पापा बचेंगे ही नहीं। नहीं बच्चों क्लास ले ही लेते हैं, ठीक है बच्चों, कोई नहीं, आप लोग हैं साथ में तो कोई नहीं, आप भी तो परिवार हैं बच्चों। जी सोनिया, अगर प्रॉब्लम होती है तो मुझे जाना पड़ेगा, क्योंकि घर पे अ, अभी मतलब मेरे छोटे भैया हैं और अगर कुछ, हाँ ऑक्सीजन लगा है बच्चों, और प्रॉपर उनको ऑक्सीजन लग गया है, ऑक्सीजन किट लगा हुआ है उनके मुंह पे, क्योंकि सांस लेने में तकलीफ हो रही थी।
<laughs> जी Ganesh, thank you so much बच्चों, आप सबकी दुआ है, सब ठीक हो जाएगा बच्चों। जी लवली, एक्चुअली अब हमारे यहाँ से तो लगभग 900 किलोमीटर है, तो अगर प्रॉब्लम रहती है कल तो फिर मुझे जाना पड़ेगा। और आप सबकी दुआ है बच्चों तो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे पापा। ठीक है, एक बार और बच्चों पहले हुआ था उनको लगभग 6-7 साल पहले सेम कंडीशन हुआ था, तो एस जी पी जी आई में हम लोग उनको एडमिट करवाए थे, तो वहाँ भी 2-3 दिन एडमिट थे, तो एस जी पी जी आई से ट्रीटमेंट हुआ था तो ठीक हो गया था। तो लगभग वही ट्रीटमेंट फिर से अगेन शुरू किया गया है, सारा लगभग दवा वही है बच्चों। तो थोड़ा सा दिमाग अभी आपके क्लास से पहले मतलब आज लेट हुआ क्योंकि हम सभी भाई बहन क्लास मतलब बात ही कर रहे थे एक दूसरे से, पूरे कन्वर्सेशन पे थे। अ, मेरी डॉक्टर से भी बात हुई तो उन्होंने सारा ट्रीटमेंट समझाया कि क्या क्या उनको दिया जा रहा है, वो सारा मैंने बात करी। एक पीसी तिवारी डॉक्टर हैं, एम डी एम बी बी एस हैं, हमारे यहाँ बैठते हैं बच्चों, देवरिया में ही बैठते हैं वो, तो वहीं पे एडमिट हुए हैं पापा। जी बच्चों चले जाएंगे, अभी देख लेते हैं कल तक। ठीक है बच्चों, thank you so much. बस आप सब दुआ करना पापा जल्दी से ठीक हो जाएं, मुझे उम्मीद है आप सबकी दुआ और हम लोगों का कर्म है बच्चों, कभी किसी के साथ गलत नहीं किए तो हमारे साथ भी कभी कुछ गलत हुआ नहीं है बच्चों। मेरी मम्मी को मैं बता दूं बच्चों, 2006 में कैंसर हो गया था। मेरी मम्मी को 2006 में कैंसर हो गया, सबको लगा कि अब कहाँ मम्मी बचेंगी, पर मैं बता दूं बच्चों कि एक गोरखपुर में हॉस्पिटल है, हनुमान प्रसाद पोद्दार, हनुमान प्रसाद पोद्दार कैंसर हॉस्पिटल बच्चों, गवर्नमेंट हॉस्पिटल है। मतलब हम लोग कहाँ कहाँ नहीं दिखाए, पूरा अपोलो में दिखाए, दिल्ली में कई सारे हॉस्पिटल में, जयपुर में ले जाके दिखाए, कहीं कुछ नहीं हुआ बच्चों। लेकिन हनुमान प्रसाद पोद्दार में बता भी रहा हूँ बच्चों, अगर आपके परिचय में कोई आए और आपसे पूछे कि कैंसर अस्पताल कोई बता दो जो अच्छा हो, रिजनेबल हो, सस्ता हो, तो आप बच्चों ये ज़रूर बताना, हनुमान प्रसाद पोद्दार कैंसर हॉस्पिटल गोरखपुर। ये सिर्फ कैंसर हॉस्पिटल है बच्चों। विश्वास मानो बच्चों, हर जगह से मम्मी को रेफ़र किया गया, कोई केस ही नहीं लिया, सब कह रहे थे कि बस अब नहीं बचेंगी, और ईश्वर ने बच्चों यहाँ पे उनको बचा लिया। बहुत अच्छा हॉस्पिटल है बच्चों, कीमोथेरेपी जो भी थेरेपी होती है कैंसर में वो भी है, ऑपरेशन भी है, सब कुछ एवरीथिंग is available. और बच्चों फ़ी भी बहुत नॉर्मल है, आपको बहुत नॉर्मल कॉस्ट में आप ट्रीटमेंट करा सकते हैं बच्चों। ठीक है, तो आप अगर कोई आपको पूछे तो ये बताना बच्चों, ठीक है। देखते हैं बच्चों प्रश्न। Thank you so much आप सभी के दुआओं के लिए, और आप सभी का साथ है, सब सही हो जाएगा बच्चों, ठीक है। Thank you so much बच्चों। आंसर करेंगे बच्चों, देश में तीव्र गति से हो रही जनसंख्या वृद्धि के प्रभाव में शामिल है गरीबी एवं बेरोजगारी, जीवन स्तर में गिरावट, बढ़ता हुआ शहरीकरण या उपरोक्त सभी बच्चों। Thank you so much बच्चों, thanks a lot बच्चों, आप लोग इमोशनल कर दे रहे हैं इतना, मतलब इतनी अच्छी बातें इतने अच्छे से आप लोग लिख रहे हैं।
ओके अमृता, फिर तो आपको पता भी होगा गोरखपुर में। और इसका राइट आंसर हो जाएगा टेन का ऑप्शन डी बच्चों, option D is the right हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न के लिए बच्चों, पेंटावलेंट क्या है बच्चों? पेंटावलेंट क्या है? Thank you Sonia, thank you so much बच्चों, आप इतने सारे लोगों ने इतनी सारी दुआएँ लिखी हैं, हाथ जोड़ के बच्चों आप सभी को थैंक यू सो मच दिल से, थैंक्स लॉट बच्चों। आंसर करें बच्चों तुरंत, पेंटावलेंट क्या है? राइट आंसर हो जाएगा इलेवन का option B, option B is the right. आप सबने मुझे एकदम इमोशनल कर दिया बच्चों। सामान्य प्रसव की अवस्था में महिला द्वारा अपने नवजात को स्तनपान करवाना कब प्रारंभ कर देना चाहिए? आंसर करेंगे बच्चों, आंसर कर देंगे सभी बच्चे। थैंक यू बच्चों, थैंक यू सो मच बच्चों। आंसर करेंगे बच्चों ट्वेल्व का राइट आंसर हो जाएगा option B, option B is the right बच्चों। जन्म के तुरंत बाद आधे घंटे के अंदर, ठीक है, जन्म के तुरंत बाद आधे घंटे के अंदर बच्चों, ठीक है, स्तनपान करवाना प्रारंभ कर देना चाहिए बच्चों, ठीक है। एक मिनट बच्चों, ट्वेल्व नंबर जी बच्चों एकदम ये सही है। आप लोगों ने कल एक क्वेश्चन था बच्चों, परसों था शायद, तो उसमें कुछ कंफ्यूजन था बच्चों, तो इसमें है जन्म के तुरंत बाद या आधे घंटे के अंदर बच्चों होता है, फ्लैश करके होगा तो जन्म के तुरंत बाद हो जाएगा, ये आधे घंटे के अंदर होगा, दोनों बच्चों मिलेगा, ठीक है। अगला प्रश्न लिख लेते हैं जो भी आपके आंसर में हो। यदि एक बच्चे को विटामिन ई की पहली खुराक नौ माह की उम्र पर दी गई है तो दूसरी खुराक कब दी जाएगी बच्चों? आंसर करेंगे तुरंत, सभी बच्चे आंसर कर देंगे। Thank you love Khushi, thank you so much बच्चों। और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्टीन का option C, option C is the right, पंद्रह माह की उम्र पर बच्चों। व्यक्ति द्वारा खाए जाने वाले निम्न खाद्य पदार्थों में से कैल्शियम का अच्छा स्रोत क्या है? आंसर करेंगे बच्चों, सभी बच्चे आंसर कर देंगे। व्यक्ति द्वारा खाए जाने वाले निम्न खाद्य पदार्थों में से कैल्शियम का अच्छा स्रोत क्या है बच्चों? दही, पनीर, खोआ या उपरोक्त सभी। और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों फोर्टीन का option D, option D is the right बच्चों, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देख लेंगे बच्चों, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट के ऑक्सीकरण से एक व्यक्ति को कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? थैंक यू सो मच बच्चों, थैंक्स लॉट।
एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट के ऑक्सीकरण से एक व्यक्ति को कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है बच्चों? और राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टीन का option B, four kilo calorie बच्चों, <clears throat> फोर किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला प्रश्न निकलेंगे, प्राय सामान्य वजन वाले लोगों की तुलना में मोटे लोगों का बीएमआई अधिक होता है बच्चों, कम होता है, बराबर होता है या कुछ भी हो सकता है। बॉडी मास इंडेक्स होता है बच्चों, बीएमआई का फुल फॉर्म होता है बॉडी मास इंडेक्स। प्राय सामान्य वजन वाले लोगों की तुलना में मोटे लोगों का वजन या बीएमआई होता है। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों सिक्सटीन का option A, option A is right बच्चों, अधिक होता है। ठीक है बच्चों, उनकी बीएमआई अधिक होती है। अगला प्रश्न देख लेंगे, हाइपरटेंशन की समस्या मुख्य रूप से किस प्रकार के लोगों में पाई जाती है बच्चों? Thank you sir, thank you so much बच्चों। ओके गणेश जी, शानू जी आंसर करेंगे बच्चों। किलो कैलोरी होती है सोनी, किलो कैलोरी में होता है। राइट आंसर हो जाएगा सेवनटीन का option D, option D is the right बच्चों। ठीक है, फोर्टी से फोर्टी फाइव वर्ष से अधिक उम्र वाले लोगों में, ठीक है बच्चों, हाइपरटेंशन की समस्या उनमें पाई जाती है अधिक रूप से। मानव रक्त की पीएच होती है बच्चों, वेरी इजी प्रश्न है। Thank you so much बच्चों। बच्चों हम लोग पापा से बहुत कुछ सीखे हैं, मतलब बता नहीं सकते कि जो भी हम, हम चार भाई हैं बच्चों, पर कभी कहीं कोई भी नहीं कह सकता कि हम लोगों ने कभी किसी को कुछ बोला है, किसी से झगड़ा हुआ है, किसी लड़की को देखा है, किसी माँ बहन को हमने कुछ भी कभी गलत नज़र से देखा है, कभी कोई नहीं कर सकता। क्योंकि हमारे पापा बच्चों, आप विश्वास नहीं मानोगे, हमारे पापा जहाँ भी रहे हैं वहाँ कितनी औरतें रहती हैं उनका चेहरा नहीं पहचानते। बच्चों मैं मतलब भगवान कसम ये बात कह रहा हूँ, मम्मी की कसम, मेरे पापा चेहरा नहीं पहचानते आसपास की औरतों का, पापा चेहरा ही नहीं देखे हैं। अभी भी कभी हो जाता है गाँव में कोई आ जाता है ना बच्चों, तो मतलब वो नहीं पहचान पाते हैं, क्योंकि वो बच्चों कभी किसी औरत का मुँह नहीं देखते, मतलब कभी देखते नहीं, अपना सिर झुका के जाते हैं आते हैं, कभी किसी को नहीं देखते। और वही सब संस्कार पापा ने हम लोगों को दिया है बच्चों, कभी कोई कुछ नहीं कर सकता।
आंसर करेंगे बच्चों, राइट आंसर हो जाएगा 18 का option A, option A is the right बच्चों। 7.4 होता है। एक्चुअली बच्चों ये कई जगह आपको मिलेगा, एग्जैक्ट जो होता है 7.35 से 45 तक बच्चों, 7.45 तक, ठीक है, 7.35 से 7.45 तक होता है मानव रक्त का पीएच। लैरिक्स का संबंध मानव शरीर के किस तंत्र से है बच्चों? <coughs> Thank you बच्चों, देखो ही नहीं करा लेते हैं, आप सबसे बांट ही तो रहे हैं दुख बच्चों। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 19 का option A, option A is the right बच्चों। श्वसन तंत्र, रिस्पिरेटरी सिस्टम बच्चों, लैरिंग्स का संबंध मानव शरीर के श्वसन तंत्र से है बच्चों। अगला प्रश्न देख लेंगे, निम्न में से ट्रेकिया के बारे में सत्य कथन क्या है बच्चों? आंसर करेंगे बच्चों तुरंत। Thank you so much Anjana, thank you so much बच्चों आप सबके सपोर्ट के लिए, गॉड ब्लेस यू बच्चों। Thank you Urmila, thank you, पापा की तरफ से ढेर सारा आशीर्वाद है आपको। 20 का राइट आंसर हो जाएगा option A, option A is the right बच्चों। इसे विंडो पाइप भी कहते हैं। ट्रेकिया के बारे में सत्य कथन क्या है बच्चों? तो इसे विंड पाइप बच्चों, विंड पाइप भी कहते हैं। अगला प्रश्न देख लेंगे, मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी हड्डी जिसका नाम स्टेपीज है, शरीर के किस भाग में पाई जाती है? Thank you Ashutosh ji, thank you so much बच्चों आप सभी को। Thank you Sonam, आप सब लोग बहुत अच्छे हो बच्चों, मैं क्या बोलूँ, आप सबने मुझे बिल्कुल इमोशनल कर दिया, मतलब मुझे रोना आ रहा है, बस इतनी बात है। आंखों में मेरे एकदम आंसू आ गए बच्चों। ऐसा करेंगे बच्चों जी सुगंधा, देखते हैं अगर प्रॉब्लम होगी तो जाना पड़ेगा, लेकिन ईश्वर की दुआ से मुझे लग रहा है सुबह तक हो जाएंगे। राइट आंसर हो जाएगा 21 का ऑप्शन बी बच्चों, option B is the right, middle ear बच्चों, ठीक है। अगला प्रश्न निकलेंगे, अम्लीय पदार्थों का पीएच होता है बच्चों, अम्लीय पदार्थों का पीएच होता है। Thank you so much बच्चों, thanks a lot. सभी बच्चे आंसर करें, अम्लीय पदार्थों का पीएच होता है। जी सोनम, एक्चुअली अभी शाम को मतलब कल से हल्का था, आज थोड़ा ज़्यादा हो गया था, नहीं तो अगर एक्चुअली बच्चों हम तो दिल्ली हैं, पापा रहते हैं देवरिया में, तो यहाँ से लगभग साढ़े आठ से नौ सौ किलोमीटर है, तो अगर और प्रॉब्लम अगर सुबह तक नहीं सॉल्व होती है तब जाएंगे बच्चों। आंसर करें बच्चों, अम्लीय पदार्थों का पीएच राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 22 का option A, option A is the right बच्चों, 7 से ज़्यादा होता है।
बच्चों ये गलत है, ये बी होगा बच्चों, ठीक है, आंसर में गलत प्रिंट हुआ है। अम्लीय पदार्थों का पीएच बच्चों सात से कम होता है, ठीक है। मैंने आप सबको बताया बच्चों कि जीरो से चौदह के बीच में पीएच मान लिया जाता है और सेवन से कम पे बच्चों अम्लीय होता है, सेवन से ज़्यादा क्षारीय होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेंगे, मानव शरीर में कार्डियक कपाट कहाँ पाया जाता है बच्चों? मानव शरीर में कार्डियक वॉल्व कहाँ पाया जाता है? वेरी इजी प्रश्न है बच्चों। Thank you so much बच्चों आप सबके सपोर्ट के लिए। आंसर करेंगे बच्चों और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ट्वेंटी थ्री का option D, option D is the right बच्चों, ठीक है। हृदय में पाए जाने वाले बाएँ अलिंद एवं दाएँ अलिंद के बीच में, ठीक है बच्चों, बाएँ अलिंद एवं बाएँ नीले के बीच में बच्चों, बाएँ अलिंद एवं बाएँ नीले के बीच में पाया जाता है कार्डियक वॉल्व बच्चों, ठीक है। विस्तरी घाव से आप, आपका क्या मतलब है बच्चों? वेरी इजी प्रश्न है, सभी बच्चे आंसर कर देंगे, सभी बच्चे आंसर करें तुरंत। विस्तरी घाव से आपका क्या मतलब है, क्या समझते हैं आप? जी Ganesh ji thank you. Answer कर देंगे बच्चों और राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का option A, option A is the right बच्चों। बिस्तर पर घाव बन जाना, बिस्तर पे घाव बन जाना बच्चों विस्तरी घाव का मतलब है। अगला प्रश्न देख लेंगे, सुपाइन स्थिति में रोगी। Thank you Vidhi, thank you so much बच्चों, आप सभी को इतने सारे आप सबके कमेंट्स हैं कि बच्चों पढ़ पाना मुश्किल है। Thank you so much, हाथ जोड़ के आप सभी को thank you बच्चों, मेरे पापा के लिए इतना सब कुछ, इतना सपोर्ट करने के लिए, इतनी सारी दुआओं के लिए बच्चों। ओके सोनम, कल देखते हैं, जो भी होगा कल हम बताएंगे बच्चों आप सबको, सुबह ही हम आप सबको बता देंगे। Okay Santosh ji thank you. इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का बच्चों option A, option A is the right. पीठ के बल लेटा रहता है, ठीक है, सुपाइन स्थिति में मरीज जो है वो पीठ के बल लेटा रहता है। अगला प्रश्न देख लेंगे, पेरिनियम की सफाई का क्रम आगे से पीछे की ओर होना चाहिए, पीछे से आगे की ओर होना चाहिए, कोई निश्चित नहीं है या उपरोक्त में से कोई नहीं बच्चों। आंसर करेंगे बच्चों। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ट्वेंटी सिक्स का option A, option A is right. आगे से पीछे की ओर बच्चों होना चाहिए पेरिनियम की सफाई। ट्वेंटी फोर का, ट्वेंटी फोर का बच्चों ऑप्शन ए है, ट्वेंटी फोर का ए है, विस्तरी घाव से ए हो जाएगा बच्चों।
अगला प्रश्न देख लेंगे। एक मूत रोगी मूत्री अवरोध की समस्या से ग्रसित है, इस समस्या के उपचार हेतु उपयोग में ली जाने वाली प्रक्रिया है बच्चों। जी बच्चों एक मिनट, छब्बीस दोबारा देख। जी बिल्कुल बच्चों बिल्कुल इसका सी हो जाएगा। क्वेश्चन एक्चुअली किताब में भी गलत है, आप लोग देखेंगे तो ये किताब में बच्चों इसका आंसर गलत है, इसका सी हो जाएगा। ठीक है बच्चों, बिल्कुल सही कहा आपने। और राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन बी बच्चों, option B is the right. Catheterization, एक रोगी मूत्री अवरोध की समस्या से ग्रसित है तो इस समस्या के उपचार में कैथेटराइजेशन बच्चों विधि अपनाई जाती है। जल का सबसे मुख्य स्रोत कौन सा है बच्चों? ओके बच्चों, thank you so much, thank you so much बच्चों फॉर सपोर्ट। आंसर करेंगे बच्चों तुरंत, और इसका राइट आंसर हो जाएगा 28 का ऑप्शन बी बच्चों, option B is the right. नदी, जल का सबसे मुख्य स्रोत कौन सा है बच्चों? तो नदी है। आपको बच्चों पता होगा कि जो भी बड़े शहर हैं वहाँ पे कहीं ना कहीं बच्चों पानी का जो स्रोत होता है, शहरों में जो पानी सप्लाई की जाती है वो नदियों के पानी के द्वारा ही बच्चों की जाती है। जैसे दिल्ली में यमुना का पानी साफ करके रिफाइन करके और शहरों में सप्लाई दी जाती है, ऐसे ही बड़े शहरों में है बच्चों। कुएँ के जल को शुद्ध करने के लिए कौन सी रसायन का उपयोग किया जाता है बच्चों? इसके बारे में भी हमने बताया बच्चों, आप सबको आंसर करेंगे। कुएँ के जल को शुद्ध करने के लिए कौन से रसायन का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 29 का option A, option A is the right, hydrogen peroxide. Actually बच्चों और 29 का ऑप्शन सी होगा बच्चों, ब्लीचिंग पाउडर का यूज किया जाता है। इसमें भी बच्चों 29 गलत प्रिंट हुआ है। Thank you Devika, thank you so much. जी बच्चों इसका सी हो जाएगा। यहाँ भी आंसर यहाँ पे गलत, किताबों में भी ब-, बड़ी प्रॉब्लम है बच्चों। और ये बच्चों प्रश्न है चक्षु के, तो उसमें भी आप सही कर लेंगे, ठीक है। कुछ प्रश्न, ये जो प्रश्न उठाया गया ये भी चक्षु का था, इससे पहले जो आंसर है वो भी चक्षु का था, तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान भी देंगे बच्चों, ठीक है। मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति में पाए जाने वाला मुख्य लक्षण है, आंसर करें बच्चों। Thank you Ankit Chaudhary ji, thank you बच्चों। सभी बच्चे आंसर करेंगे।
और इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी का बच्चों ऑप्शन सी, अच्छी भूख लगना। मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति में पाए जाने वाला मुख्य लक्षण क्या है बच्चों? अच्छी भूख लगना, अच्छी तरीके से भूख लगना बच्चों, ठीक है। अगला प्रश्न के लिए बच्चों, पानी से वे बेवजह की ही डरना, पानी से बेवजह ही डरना कहलाता है बच्चों। वास्तव पूरी रात बच्चों बस यही फ़ोन ऑन करके ही मतलब दिन रात तक वही करना है आज। आज तो नींद आने से रही बच्चों। जी सुनीता तोमर जी एडमिट है मेरे पापा, सांस लेने में तकलीफ हो रही थी और कफ है और लीवर में थोड़ी प्रॉब्लम है, किडनी में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन हो गया है। पानी से बेवजह ही डरना कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्टी वन का option B, option B is the right हो जाएगा बच्चों, ठीक है, हाइड्रोफोबिया। अगला प्रश्न निकलेंगे, बच्चों को पेंटावैलेंट की प्रथम खुराक कब दी जाती है बच्चों? जी नीलम अभी कोई भी बुक मत लीजिए, अभी कोई बुक लेने की जरूरत नहीं है बच्चों। आंसर करेंगे, बच्चों को पेंटावैलेंट की प्रथम खुराक कब दी जाती है? जन्म के समय, छः सप्ताह की उम्र पर, दस सप्ताह की उम्र पर या चौदह सप्ताह की उम्र पर बच्चों। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्टी टू का option B, option B is the right बच्चों, ठीक है। छः सप्ताह की उम्र पर बच्चों को पेंटावैलेंट की प्रथम खुराक छः सप्ताह की उम्र पर दी जाती है, यानी डेढ़ माह पर बच्चों। उपकरणों के प्रभावी तरीकों से विसंक्रमण हेतु ऑटोक्लेव में तापमान कितना होता है? उपकरणों के प्रभावी तरीके से विसंक्रमण करने के लिए ऑटोक्लेव का यूज किया जाता है बच्चों, उसका तापमान कितना होता है बच्चों? Thank you Kalpana, thank you so much बच्चों, गॉड ब्लेस you बच्चों। ओके सीता, ओके जी बच्चों, अभी मैं रिपोर्ट थोड़े टाइम में मैं ग्रुप में ही डाल दूँगा, ठीक है, मैं ग्रुप में अभी रिपोर्ट डाल दूँगा। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्टी थ्री का option A, option A is the right बच्चों, ठीक है। थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस बच्चों, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न निकलेंगे बच्चों, अस्पताल के कचरे के प्रबंधन के दौरान नीले रंग के डिब्बे में कौन सा कचरा डालते हैं? अस्पताल के कचरे के प्रबंधन के दौरान नीले रंग के डिब्बे में कौन सा कचरा डालते हैं? प्लास्टिक कचरा, रक्त रंजित पट्टियाँ एवं कपड़े, नुकीला कचरा या असंक्रामक कचरा?
राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फोर का बच्चों option C, option C is the right. नुकीला कचरा बच्चों, ठीक है, नीले डब्बे में नुकीला कचरा डालते हैं बच्चों। जी अ, सुनीता बिल्कुल चौबीस का सी होगा, मैंने बता दिया था दोबारा। स्प्रिट का क्या उपयोग होता है बच्चों? आंसर करेंगे। स्प्रिट का क्या उपयोग होगा? घाव की सफाई, उपकरणों की शीघ्रता से विसंक्रमित करने हेतु, सर्जरी से पहले त्वचा के विसंक्रमण हेतु या उपरोक्त सभी। जी बच्चों इसमें बहुत मिस्टेक है बच्चों, चक्षु में यहाँ भी बच्चों डी होना चाहिए, ठीक है, थर्टी थ्री का भी डी होना चाहिए बच्चों, एक सौ इक्कीस होना चाहिए बच्चों, इसमें भी मिस्टेक है बच्चों। आप लोग चक्षु पब्लिकेशन लिए हो तो थोड़ा सा अलर्ट भी रहना, क्योंकि इसमें तो बड़ी शिकायत आ रही है बच्चों, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देना बच्चों। इसमें का ही प्रश्न है ये, आ, तो इसमें भी गलत है बच्चों, ये भी होगा एक सौ इक्कीस। स्पीड का क्या उपयोग है? राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फाइव का बच्चों, option D, option D is the right. अगला प्रश्न निकलेंगे बच्चों, पेंटावैलेंट का टीका कितनी बीमारियों का बचाव करता है बच्चों? एक मिनट बच्चों इसको क्लियर करेंगे, चक्षु का है कि दूसरे का है, एक्चुअली कई सारे हमारे पास है ना। नहीं बच्चों सॉरी, ये चक्षु का नहीं है, इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है। बिल्कुल बच्चों I am sorry बच्चों, ये क्वेश्चन कहीं और के हैं, चक्षु के नहीं है। चक्षु पे मैं सवाल उठा दिया, चक्षु का नहीं था बच्चों, I am sorry, ठीक है, ये दूसरे प्रकाशन का है, चक्षु में इतने फॉल्ट नहीं है। वही मैं सोच रहा था कि चक्षु तो हमने खुद जांच की है, हमारा खुद सहयोग है उसके प्रश्नों को बनाने में, फिर कैसे इतना मिस्टेक हो गया। ये बच्चों दूसरे पब्लिकेशन का है, ठीक है। थर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा option D, option D is the right बच्चों, ठीक है। फाइव, ठीक है बच्चों, फाइव बीमारियों की बचाव करता है। अगला प्रश्न निकलेंगे बच्चों, बहुत सारे आंसर इसमें फॉल्ट हैं बच्चों, वही प्रिंट होके आ गया है, इसलिए मुझे डबल डबल रीचेक करना पड़ रहा है। Okay Sita Gupta ji thank you. Right answer हो जाएगा थर्टी सेवन का option B, option B is the right बच्चों, ठीक है। आईपीपी अभी मैं बच्चों भेज दूंगा रिपोर्ट, क्लास के बाद मैं रिपोर्ट भेज दूंगा, ठीक है बच्चों, तो आप लोग एक बार देख लेना। अगला प्रश्न निकलेंगे बच्चों, और सबसे ज़्यादा तकलीफ बच्चों उनको कफ, पूरा सीने में कफ जकड़ा हुआ है, इस वजह से तकलीफ हो रही है सांस लेने में, पूरा कफ बना हुआ है और बच्चों वो नहीं कम हो रहा है अभी तक, वो कम नहीं हुआ है। मूत्र परीक्षण के लिए प्रायः मूत्र का कौन सा नमूना लिया जाता है बच्चों?
और राइट आंसर हो जाएगा जी ओ पी जी। मूत्र का परीक्षण के लिए प्राय कौन सा नमूना लिया जाता है बच्चों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी एट का ऑप्शन ए बच्चों, option A is the right. मध्यधार वाला मूत्र, मध्यधार वाला मूत्र बच्चों लिया जाता है। ये भी गलत है बच्चों, ये भी गलत है। सुबह का पहला मूत्र होगा बच्चों, ये भी गलत लिखा गया है, ठीक है, ये भी यहाँ पे ये गलत है, बिल्कुल गलत है। बहुत सारे फॉल्ट हैं बच्चों इसके प्रश्नों में। अगला प्रश्न के लिए बच्चों, मूत्र में शुगर की उपस्थिति का पता लगाने के लिए निम्न में से कौन सा पदार्थ उपयोग में लिया जाता है बच्चों? जी आशुतोष जी बिल्कुल आंसर करेंगे बच्चों थर्टी नाइन का। सैंतीस का भी है बच्चों रॉन्ग। जी बच्चों आईपीवी हो जाएगा बच्चों। थर्टी सेवन का बच्चों बी हो जाएगा ना, थर्टी सेवन का बच्चों बी हो जाएगा, ठीक है, आईपीवी हो जाएगा, आईपीवी हो जाएगा। बहुत गलत है बच्चों, बहुत ज़्यादा इसमें गलत है। इसका पीडीएफ बच्चों मैं नहीं डालूँगा, ठीक है, क्योंकि इसमें मिस्टेक है, बहुत ज़्यादा आंसर मिस्टेक है इसमें, किताब में बहुत गलत प्रिंट हुआ है बच्चों। ये जो भी, जो भी किताब है इसको मैं आज से यहाँ से प्रश्न बिल्कुल नहीं उठाने दूँगा बच्चों, ठीक है। ओके बच्चों अगला प्रश्न निकलेंगे। थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बेनेडिक्ट घोल बच्चों, ठीक है। मूत्र में शुगर की उपस्थिति का पता लगाने के लिए निम्न में से कौन सा पदार्थ उपयोग में लिया जाता है? तो बेनेडिक्ट घोल बच्चों। अगला प्रश्न निकलेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी के दौरान रोग में बलगम के साथ खून आ सकता है? आंसर करेंगे बच्चों फोर्टी का, सभी बच्चे आंसर कर देंगे। जी जूली एक बार फ्लाइट मोड करके ऑन कर लें बच्चों। जी प्रियंका, मम्मी तो मतलब ऐसे लग रहा था पूछिए मत बच्चों। हाँ जी लवली बिल्कुल, नॉन ऑफ this. Okay बच्चों ओके, ऐसा करें बच्चों फोर्टी का, और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों फोर्टी का ऑप्शन बी। मम्मी को भी मैंने फिर अभी थोड़ा सा गुस्से में, मतलब जानबूझ के मैं गुस्सा हुआ, मतलब अंदर से नहीं बाहर से गुस्सा हुआ कि मम्मी को लगे कि मैं गलत हूँ। मम्मी को मैंने डांटा कि क्या आप कर रहे हो फालतू में, पापा को कुछ हुआ ही नहीं है और आप ड्रामे कर रहे हो। मैंने अभी बड़ी स्ट्रिक्टली डांटा, तब मम्मी जाके चुप हुई। अगर मैं प्यार से बात करता फिर तो वो होती ही नहीं, तो मुझे मम्मी को एक्टिंग करके डांटना पड़ा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बच्चों, ऑप्शन बी इज़ राइट, क्योंकि कुछ देर के लिए तो बच्चों शौक हम भी हैं, मतलब मैं खुद ही अंदर से बड़ा, मतलब दिमाग में तो वही सारी चीज़ें चल रही हैं।
फोर्टी वन का करेंगे आंसर बच्चों। निम्नलिखित बीमारियों में से बैक्टीरिया जनित संक्रामक बीमारी है। पोलियो, डिप्थीरिया, खसरा या ए और सी दोनों बच्चों। Thank you Khushboo. Okay बच्चों, बस अच्छा ठीक है बच्चों, आज फिफ्टी प्रश्न करवा देते हैं, ठीक है बच्चों, फिफ्टी करवा देते हैं, ठीक है। फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन बी डिप्थीरिया। ए और सी दोनों होगा बच्चों, इसमें भी गलत आंसर प्रिंट हुआ है, ठीक है। बैक्टीरिया जनित संक्रामक बीमारी बच्चों ए और सी दोनों हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न निकलेंगे, निम्न में से प्राथमिक रोकथाम का उदाहरण है। निम्न में से प्राथमिक रोकथाम का उदाहरण है बच्चों। फोर्टी वन का बच्चों बी होगा ना बच्चों इसमें, फोर्टी वन का बैक्टीरिया, बिल्कुल बच्चों इसका बी ही होगा, ठीक है, ये सही है, बी होगा, सी डी नहीं होगा बच्चों इसका। बहुत ज़्यादा इसमें आंसर गलत, अब चूंकि किताब में गलत है क्योंकि हमने तो हार्ड कॉपी भी उस किताब की खोल रखी है, यहाँ बहुत मिस्टेक है बच्चों प्रश्नों में। निम्न से प्राथमिक रोकथाम का उदाहरण है बच्चों। निम्न से प्राथमिक रोकथाम का उदाहरण है डीपीटी के टीके द्वारा डिप्थीरिया, पर्टुसिस तथा टीटनेस की रोकथाम, किसी बीमारी का समय पर निदान तथा उपचार। जी सोनम बिल्कुल। दुर्घटना के पश्चात व्यक्ति का सर्जरी द्वारा एक पैर काट दिए जाने के पश्चात किसी प्रोस्थेटिक का उपयोग कर उसे चलने योग्य बनाना या उपरोक्त में से कोई नहीं बच्चों। जी लवली, वो तो है ही है, थोड़ा दिमाग में तो बच्चों वही सब कुछ चल रहा है। आंसर करेंगे बच्चों और राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी टू का बच्चों option A, option A is the right. DPT के टीके द्वारा डिप्थीरिया, पर्टुसिस तथा टीटनेस की रोकथाम करना प्राथमिक रोग का बच्चों उदाहरण है। प्राथमिक रोकथाम का किसी भी बीमारी को होने से पूर्व उसका टीका या वैक्सीन लगाकर उस बीमारी को न होने देना प्राथमिक रोकथाम का उदाहरण होता है बच्चों। निम्न से बिंदुक संक्रमण यानी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन द्वारा रोग संचरण का उदाहरण है। निम्न से बिंदुक संक्रमण द्वारा रोग संचारण का उदाहरण है बच्चों। एचआईवी पॉजिटिव व्यक्ति के साथ असुरक्षित यौन संबंध बनाने पर एचआईवी का संक्रमण, क्षय रोग से ग्रसित किसी व्यक्ति के खांसने या छींकने पर क्षय रोग का संचरण, दूषित जल के उपयोग से अमीबाइसिस का संचरण या मच्छर द्वारा मलेरिया का संचरण।
और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 43 का option B, option B is the right बच्चों, ठीक है। क्षय रोग से ग्रसित किसी व्यक्ति की खांसने या छींकने पर क्षय रोग का संचरण। अगला प्रश्न निकलेंगे बच्चों, <clears throat> ORS का उपयोग मुख्यतः किस बीमारी में किया जाता है? बहुत ही आसान है बच्चों, ओआरएस का उपयोग मुख्यतः किस बीमारी में किया जाता है बच्चों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन डी, हैजा में बच्चों, हैजा में किया जाता है डिहाइड्रेशन के लिए। अगला प्रश्न निकलेंगे, निम्न संक्रामक बीमारियों में से किस बीमारी के संचरण में चूहे का योगदान होता है? आंसर करें बच्चों, निम्न संक्रामक बीमारियों में से किस बीमारी के संचरण में चूहे का योगदान होता है? प्लेग, मलेरिया, टाइफाइड बुखार या स्केबीज। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 45 का option A, option A is the right, plague का बच्चों, ठीक है। प्लेग में चूहे का योगदान होता है बच्चों। और भैया जो पापा के पास है बच्चों, उनका मैसेज आया है कि फ्री होकर कॉल कीजिए, कुछ डॉक्टर बोले होंगे, मैसेज आया भैया का, फ्री होकर कॉल कीजिए। कोई नहीं बच्चों, अभी कर लेते हैं। निम्न में से कौन सा जैविक चिन्ह है बच्चों? वाइटल साइन है, तापमान, पल्स रेट, श्वसन दर या उपरोक्त तीनों बच्चों। I am very upset बच्चों, मतलब दिमाग बिल्कुल अलग ही है हो रखा है आज। निम्नलिखित में से कौन सा जैविक चिन्ह है बच्चों? राइट आंसर हो जाएगा 46 का ऑप्शन डी बच्चों, option D is the right, ठीक है। उपरोक्त तीनों बच्चों, उपरोक्त तीनों, यानी तापमान, पल्स रेट और श्वसन दर, तीनों के तीनों वाइटल साइन है। अगला प्रश्न निकलेंगे, प्लाज्मोडियम क्या है बच्चों? सभी बच्चे आंसर करेंगे बच्चों, बस 50 करके बच्चों, ठीक है, 50 कर दे। प्लाज्मोडियम है एक बैक्टीरिया, एक वायरस, एक प्रोटोजोआ या एक फंगस। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option A C, option C is the right बच्चों, एक प्रोटोजोआ है, प्लाज्मोडियम एक प्रकार का प्रोटोजोआ है। निम्नलिखित में से एक वयस्क पुरुष का सामान्य हीमोग्लोबिन स्तर कितना होता है बच्चों? बस बच्चों दो प्रश्न और करवा देते हैं, ठीक है। Okay Soni Kumari, thank you. Answer करें बच्चों, और राइट आंसर हो जाएगा 48 का option C, option C is the right बच्चों, ठीक है। 12 से 14 ग्राम बच्चों, 12 से 14 ग्राम होता है वयस्क पुरुष का सामान्य हीमोग्लोबिन स्तर। निम्नलिखित में से कौन सी दवा का उपयोग अस्थमा के रोगी में नेबुलाइजेशन के लिए किया जाता है? And thank you so much बच्चों, आप सबकी दुआओं के लिए बच्चों, thanks Lord, God bless you बच्चों, दिल से आप सबको thank you जी बच्चों। बस कर लेते हैं, बस एक प्रश्न और है।
बस बच्चों आप सबकी दुआ है, विश्वास है, ठीक हो जाएंगे जल्दी बच्चों। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 49 का option B, option B is the right. Salbutamol बच्चों, साल्ब्यूटामोल अस्थमा के रोगी में नेबुलाइजेशन के लिए किया जाता है। आखिरी प्रश्न, मतलब 50 प्रश्न करके बंद कर देते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी वैक्सीन निमोनिया से भी बचाव करती है? बच्चों मैं इसका पीडीएफ तो डाल दूंगा, लेकिन बहुत मिस्टेक है, तो प्लीज़ बच्चों आप एक बार केयरफुली एक बार आंसर आप मिला लेना, ठीक है, क्योंकि अब करेक्शन तो नहीं करवा सकते, नहीं तो आप बोलें तो करेक्शन करवाना पड़ेगा, लेकिन आप देख लेना बच्चों। हालांकि आंसर में तो हम लोगों ने बात कर ही ली है क्या गलत है, तो आप लोग समझ जाएंगे बच्चों, तो एक बार आंसर में आप करेक्शन कर लेना, ठीक है। हालांकि इसमें 100 क्वेश्चन है इस पीडीएफ में बच्चों, तो आगे के भी जो पीडीएफ हैं, आगे के जो प्रश्न हैं उनमें भी है, आप एक बार मैच कर लेना, क्योंकि बहुत इस किताब में जहाँ से उठाया गया बहुत गलत है और प्रिंटर ने वही चीज़ प्रिंट कर दिया, क्योंकि आज मैं पीडीएफ बच्चों चेक नहीं कर पाया उनके पास भेजने से पहले या फिर आने के बाद, इस वजह से थोड़ा आज मिस्टेक ज़्यादा है बच्चों, ठीक है। और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 50 का option B, option B is the right, pentavalent बच्चों, ठीक है। निमोनिया से बचाव करती है पेंटावेलेंट वैक्सीन बच्चों, ठीक है। And thank you so much बच्चों। अ, मैं रिपोर्ट बच्चों आप सबको भेज देता हूँ। And thank you so much. अगर बच्चों पापा मतलब अगर नहीं सही होते हैं, कल तक नहीं कुछ सुधार होता है, तो फिर मुझे जाना पड़ेगा। कोई नहीं बच्चों, सुबह हम बात करेंगे, अब ज़रूर हम आप सबको मैसेज डाल देंगे पापा का जो भी कंडीशन होगा, ठीक है। और अभी मैं थोड़ी देर में रिपोर्ट आप सबको ग्रुप में ही डाल देता हूँ बच्चों, ठीक है बच्चों। Thank you so much and I am sorry आपकी क्लास पूरी नहीं हो पाई बच्चों। God bless you, thank you so much बच्चों।